नमस्कार, मैं हूँ आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। No hard work only smart work episode three में हम आज बात करेंगे कि बच्चे एग्जामिनेशन में परीक्षा में अच्छे अंक कैसे लाएँगे। आम तौर पर आपके बच्चे स्कूल जाते हैं, ट्यूशन क्लास जाते हैं, फिर भी बच्चों को अच्छे अंक नहीं आ पाते हैं। तो हम आज आपको बताएँगे कि किस तरीक़ा से क्या आप उपाय करें ताकि आपके बच्चे को भी परीक्षा में अच्छे अंक आने लगे और उनका पढ़ाई में मन लगने लगे। तो हमारे साथ बने रहिए, हम आपको एक एक उपाय बताएँगे, हम आपको वास्तु उपाय भी बताएँगे, उसके साथ साथ जो साइंटिफिक तरीका है किस तरह से अपने बच्चों को गाइड करें, कैसे उसको मार्गदर्शित करें ताकि आपके बच्चे निश्चित रूप से परीक्षा में अव्वल आना शुरू हो जाए। तो हम सीधा चलते हैं, क्या है तरीका, क्या आपको करना है। तो सबसे पहली बात है, बच्चे को हमेशा ग्रुप बना के पढ़ना चाहिए, यानी आपको ग्रुप study करना है। देखिए, पढ़ते वक्त कभी आप बोर नहीं होंगे अगर आप ग्रुप study करते हैं। तो ग्रुप study के बहुत सारे फायदे हैं। पहली फ़ायदा जो है, आप कभी भी बोर नहीं होंगे, आपको सब्जेक्ट मैटर जल्दी समझ में आने लगेगा। प्रॉब्लम शेयर और डिस्कस आप कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, अपने क्लासमेट के साथ अगर आप ग्रुप study करते हैं। साथ में दोस्त के साथ बीच-बीच में आप हँसी मजाक भी कर सकते हैं, जिससे आपका माइंड फ्रेश रहेगा और इससे आपको पढ़ाई में भी मन लगने लगेगा। तो आप कोशिश करें कि आपके बच्चे हमेशा ग्रुप study करें, तो ये निश्चित रूप से बहुत फायदेमंद आपके लिए हो सकता है। इसके साथ साथ जो दूसरी बात है, हमेशा नोट्स बनाना सीखें। देखिए, नोट्स बनाने से आपको चीज़ें जल्दी समझ में आ जाएगी और यह study नोट्स आपको एग्जामिनेशन परीक्षा के समय में बहुत मदद करता है। अगर आप बाद में कुछ भूल जाते हैं तो आप अपने नोट्स से देखकर आसानी से समझ सकते हैं। तो नोट्स बनाने के भी बहुत सारे फ़ायदे हैं, जैसे रिवीजन के लिए बेस्ट माना जाता है। एग्जामिनेशन के टाइम में, परीक्षा के समय में आपको ये बहुत मदद करता है। और रिवीजन में आप अगर अपने नोट्स से करते हैं तो रिवीजन टाइम आपको बहुत कम लगता है, तो ये आपके समय को भी बचा देता है। तो हमेशा कोशिश करें कि आपके बच्चे नोट्स बनाएं और नोट्स बनाने के फ़ायदे मैंने आपको बताया, तो ये आपके लिए बेहतर होगा। इसके साथ साथ जो इम्पोर्टेंट बात है, पढ़ाई के लिए एक जगह चुनना। देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अगर आप अपने घर में पढ़ने के लिए एक फिक्स जगह चुने तो यह आपके लिए बेस्ट होगा। लेकिन जगह ऐसा होना चाहिए कि कोई आपको वहाँ डिस्टर्ब ना करें, जहाँ आप शांति से पढ़ सके। अगर आप रोज़ अपने पढ़ पढ़ने की जगह बदलते रहते हैं तो इससे आपको पढ़ने में मन नहीं लगेगा और आपको पढ़ाई से मन हटने लगेगा। देखिए, सीधी सी बात है, जब आप एक जगह पर बैठेंगे हमेशा तो वहाँ पर स्पेस प्रोग्रामिंग होता है।
आप किस लिए बैठ रहे हैं? आप बैठ रहे हैं पढ़ने के लिए। तो आपका दिमाग हमेशा पढ़ने के लिए सोचेगा जब आप एक पर्टिकुलर एक खास जगह बैठेंगे तो। तो ये कोशिश करें कि आप एक खास जगह भी पढ़ने के लिए बैठे, एक जगह आप चूज़ कर ले अपने घर में, ताकि जब भी आप उस जगह पर बैठे तो आपका माइंड ट्रेन हो जाए, आपका माइंड ये सोचने लगेगा कि आप पढ़ने के लिए ही बैठे हैं, दूसरा चीज़ आपका दिमाग नहीं सोचेगा। तो ये बहुत ज़रूरी है। इसके साथ साथ आपको ये देखना है कि पढ़ाई का सारा सामान पढ़ते वक्त आपके पास होना चाहिए। कभी-कभी जब आप पढ़ने बैठ जाते हैं, कोई चीज़ें आपके पास नहीं होती है तो आप उठ करके चले जाते हैं उन चीज़ों को लाने के लिए। तो जैसे ही आप उठते हैं तो पढ़ाई से आपका मन भटक जाता है और आपको फिर पढ़ने में मन नहीं लगेगा। तो ये कोशिश करें कि जब भी आप पढ़ने बैठे तो पढ़ाई की जितनी सामान है या जितनी ज़रूरी की चीज़ें हैं पढ़ाई के लिए उनको अपने पास रखें, तो आप पढ़ने के लिए बैठे तो ये आपके लिए बहुत बेहतर होगा। इसके साथ साथ जो महत्वपूर्ण बातें हैं, रेगुलर study. देखिए, ये रेगुलर study बहुत इंपॉर्टेंट है। आप में से कई बच्चे ऐसे होंगे जो सिर्फ परीक्षा के समय या परीक्षा के दिनों में ही पढ़ाई करते हैं या एग्जाम से कुछ दिन पहले पढ़ना शुरू करते हैं। ऐसा नहीं करना है, आपको रेगुलर study करना है। देखिए, अगर आप रेगुलर study करेंगे तो आपको एग्जामिनेशन का कोई प्रेशर नहीं होगा, आपकी तैयारी हो चुकी रहेगी जब आप परीक्षा देने जाएंगे। तो ये कोशिश करें कि आप हमेशा रेगुलर study करें, आप अपने बच्चों को मार्गदर्शित करें रेगुलर study के लिए, ये बेहतर होगा। इसके साथ साथ जो इम्पोर्टेंट बात है, हर काम को समय पर पूरा करना। आप अपने बच्चों को ये चीज़ सिखाएं। देखिए, काम को टालने की कोशिश न करने की आदत उसे सिखाएं। इस आदत से अपनी पढ़ाई भी बच्चे समय पर कर पाएंगे। और कबीर दास जी ने भी लिखा है, कल करे सो आज, आज करे सो अभी, पल में प्रलय होएगी बहुरी करोगे कब। इसका मतलब ये हुआ कि कोई काम को आप टालिए नहीं, जो काम करना है उसे समय पर निपटा ले। ये आदत आपके लिए भविष्य में भी अच्छा रहेगा। इसके साथ साथ एक्सरसाइज करें। एक्सरसाइज आपके स्वास्थ्य और दिमाग दोनों को फिट रखने की सबसे अच्छा तरीका है। तो कम से कम आप अपने बच्चों को 20 मिनट एक्सरसाइज ज़रूर करवाएं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपके बच्चे थोड़ा खेलकूद करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, तो निश्चित रूप से उनमें जो एक हार्मोन का सिक्रेशन होता है वो होगा और आपके बच्चे का दिमाग तेज़ होगा और फिट भी रहेगा। तो ये कोशिश करें कि उन्हें एक्सरसाइज ज़रूर करवाएं। अब जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, आप अपना कंसंट्रेशन लेवल कैसे बढ़ाएं। देखिए, कभी-कभी बच्चे पढ़ना तो चाहते हैं पर उनका मन इधर-उधर भागने लगता है। अपने मन को कॉन्सेंट्रेट करने के लिए मेडिटेशन सबसे अच्छा तरीका है। लेकिन अब बच्चे तो मेडिटेशन कर नहीं पाएंगे। जो आप मेडिटेशन करते हैं, जो बड़े लोग करते हैं, बच्चों से ऐसा मेडिटेशन करवाना बहुत मुश्किल होगा। तो बच्चों के लिए एक सिंपल मेडिटेशन है, वो आपको करना है। क्या है?
देखिए, मेडिटेशन करने का सबसे अच्छा तरीका है कि शांत जगह में बैठकर एक से हंड्रेड तक काउंट करें और ये आपको उल्टी दिशा में करना है, लाइक लाइक कि hundred, ninety nine, ninety eight, ninety seven इस तरह से। इससे आपकी जो बच्चे हैं उनका स्मरण शक्ति भी बढ़ेगा और उनका कंसंट्रेशन लेवल भी बढ़ेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ जो काफ़ी महत्वपूर्ण बात है, आप किसी चैप्टर को कैसे याद करें, याद करने की क्या है तरीका, ये बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए, किसी चैप्टर को याद करने के लिए उसे एक वीक के बाद रिवाइज जरूर करें, फिर वन मंथ के बाद रिवाइज करें, इससे वह चैप्टर पक्का आपको याद हो जाता है। तो आपको चीज़ों को रिपीट करना है। जैसे आपने कोई चीज़ आज पढ़ा है तो उसको एक वीक के एक सप्ताह के बाद निश्चित रूप से उसे रिवाइज करें, फिर आप एक मंथ के बाद भी रिवाइज करें। अगर आप ऐसा करते रहेंगे, बार बार चीज़ों को पढ़ेंगे, तो ये आपके सबकॉन्शियस माइंड में जाएगा और ये आपको परमानेंट रूप से याद हो जाएगा। इसके साथ साथ पढ़ाई के बीच बीच में आपको पाँच से दस मिनट का ब्रेक भी लेना है। ये नहीं कि लगातार चार घंटे पढ़ रहे हैं, बीच में थोड़ा ब्रेक लीजिए, आप कुछ एंजॉय कर सकते हैं, टीवी देख सकते हैं, उसके बाद फिर से आप पढ़ने के लिए बैठ सकते हैं। तो इसका भी ध्यान रखें आप। इसके साथ साथ जो महत्वपूर्ण बात है, आपको अपने शरीर को पहचानना है, अंडरस्टैंड योर बॉडी. देखिए, हम सबका एक अलग पढ़ने का तरीका होता है और समय होता है। कुछ लोग सुबह के समय अच्छा पढ़ते हैं या अपने कार्य को अच्छे से करते हैं, और कुछ लोग शाम के समय, रात के समय पढ़ने में उनको मन लगता है। तो आपको अपने शरीर को समझना होगा कि आपका दिमाग जो है उसको कब ज़्यादा पढ़ने का मन करता है, रात में या सुबह में या दिन में। तो जिस समय आपके दिमाग को पढ़ने का मन करता है तो कोशिश करें आप उसी समय पढ़ें। और ऐसा भी कहा जाता है कि सही समय पर सही कार्य करने को ही सफलता कहते हैं। तो इन चीज़ों का को भी आपका ध्यान रखना है। इसके साथ साथ पढ़ाई करते समय किन चीज़ों का ध्यान आपको रखना है, देखिए बहुत महत्वपूर्ण है ये जो चीज़ मैं आज आपको बता रहा हूँ। अगर इन चीज़ों का आप पालन करेंगे तो आपके बच्चे निश्चित रूप से परीक्षा में अव्वल आएंगे, ये आप समझ लीजिए। तो पढ़ाई करते समय किन चीज़ों का ध्यान आपको रखना है, सबसे पहली बात, पढ़ते समय आप केवल चेयर पर ही बैठकर पढ़ाई करें। पढ़ाई करते करते बिस्तर पर ना लेटें। बिस्तर पर लेटने से आपका ध्यान पढ़ाई से ज़्यादा सोने में लगता है और आपको नींद भी आ सकती है। दूसरी बात, एकांत वाली जगह में पढ़े जहां हल्ला गुल्ला बिल्कुल भी ना हो। पढ़ते समय टेलीविज़न, रेडियो या गाने भी बंद रखें। जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, पढ़ते समय अपना मोबाइल फ़ोन स्विच ऑफ या सर्च लाइट या साइलेंट मोड में रखें, क्योंकि एक रिंग आने से ही आपका ध्यान पढ़ाई से हट सकता है और मोबाइल को आप निश्चित रूप से खुद से दूर रखें पढ़ाई के समय।
जो महत्वपूर्ण बात है, पढ़ने से पहले सोच ले कि आपको कौन सा विषय पढ़ना है। सभी विषयों का एक साथ ना पढ़ें। आप ये कोशिश करें, आप ये सोच लें कि आपको अभी कौन सा विषय पढ़ना है और उसी विषय को आप पढ़ें। इसके साथ साथ जो सबसे खास उपाय है, वास्तु उपाय। अगर आपके बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है तो आप कैसे वास्तु के सरल उपाय से बच्चों को पढ़ाई में मन लगा सकते हैं? इसके लिए आपको क्या करना है? इसके लिए आपको एक हरे रंग के तोते वाली पोस्टर खरीद कर लाना है अपने घर में और उसे आप उत्तर दिशा में लगा दीजिए। जो तोते होते हैं, जो पैरोट होते हैं, उसका पोस्टर आपको लाना है अच्छे से और आप उसको घर के उत्तर दिशा में लगा दीजिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार तोते की फोटो को उत्तर दिशा में लगाने से आपके बच्चों की पढ़ाई में रुचि बढ़ने लगेगी, साथ ही उसकी जो स्मरण शक्ति है उसमें भी बढ़ोतरी होगी। तो इसके साथ साथ तोता पालने से भी बुध ग्रह की जो प्रभाव है वो बढ़ने लगती है, तो आपकी बच्चों की जो बुद्धि है वो भी बढ़ने लगेगी। तो मैंने आज आपको बताया कि पढ़ाई में मन लगाने के लिए और अव्वल आने के लिए, अच्छे अंक लाने के लिए बच्चों को किस तरह से पढ़ाई करनी है, क्या है इसका खास तरीका, क्या है वास्तु तरीका। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि अगर उनके बच्चों के जीवन में या उनके जीवन में बच्चों से संबंधित कोई समस्या है, उनके बच्चे परीक्षा में अच्छे अंक नहीं ला रहे हैं, तो इन चीज़ों का फ़ायदा उठा करके उनके बच्चे भी परीक्षा में अच्छे अंक ला सकेंगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।